तो हम लोग अब नेक्स्ट एंडोक्राइन ग्लैंड डिस्कस करेंगे testis के बारे में। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि one pair of testis present in scrotal sac outside the abdomen of male individual. जितने भी ह्यूमन मेल हैं उनमें या और भी एनिमल्स हैं उनमें स्क्रोटल सैक होता है एब्डोमेन के बाहर और उसमें one pair of testis present होता है। और testis का जो काम है वो डुअल फंक्शन होता है। एक तो ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, दूसरा इंडोक्राइन ग्लैंड की तरह भी बिहेव करता है, क्योंकि इसमें स्पर्मेटोजेनेसिस भी होती है और कुछ हार्मोन्स भी सिक्रेट होते हैं जो कई तरह से बॉडी के ऊपर इफेक्ट डालते हैं। तो testis जो होता है मेनली आप यहाँ पे अगर उसका टीएस काट के देखें तो बहुत सारे उसमें सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स दिखाई देंगे और इसके बीच बीच में कुछ स्ट्रोमल टिश्यू होते हैं। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं ढेर सारी, और testis के अंदर बहुत सारे लोब्यूल्स होते हैं और लोब्यूल्स के अंदर हर लोब्यूल के अंदर एक से दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं और उन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर जो है स्पर्मेटोजेनेसिस होती है। अगर हम testis का स्ट्रक्चर इस तरह से देखें तो इसमें बहुत सारे छोटे छोटे लोब्यूल्स होते हैं और इन लोब्यूल्स के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं। हर लोब में एक या दो पेयर होती हैं और लोब्यूल्स काफ़ी सारे होते हैं इसमें। और इसके बाद इसमें और भी स्ट्रक्चर होते हैं जिसका हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिटेल में जाएंगे। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि जो ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं इनके अंदर मेनली स्पर्मेटोजेनेसिस होती है और यहाँ पे बीच में जो स्ट्रोमा होता है, स्ट्रोमल टिश्यू होता है, इनके बीच बीच में यहाँ पे कुछ सेल्स होती हैं जिनको हम लोग बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल्स, और इन्हीं सेल्स में या लेडिग सेल्स भी इनको बोलते हैं हम लोग। और ये जो सेल्स होती हैं ये हार्मोन का सिक्रीशन करती हैं जिनको हम लोग बोलते हैं एंड्रोजेंस। और एंड्रोजन में भी जो मेन हार्मोन होता है वो है टेस्टोस्टेरोन। तो इस तरह से ये आपका पूरा स्ट्रक्चर है testis का, और testis के अंदर हार्मोन्स जो सिक्रीट होता है वो है टेस्टोस्टेरोन। अब इस टेस्टोस्टेरोन का जो मेन रोल है वो क्या है? ये regulate development, maturation and function of male accessory sex organ. तो जैसा कि हम देखते हैं कि testis के अलावा भी बहुत सारे एक्सेसरी सेक्स ऑर्गन होते हैं। अब यहाँ पे testis है, testis के बाद इसमें से रेटी testis, फिर इसमें बाहर की तरफ एपिडिडाइमिस होता है, यहाँ पे इस तरह से एपिडिडाइमिस होती है और ये एपिडिडाइमिस फिर आगे जाके वास डिफरेंस बनाती है। वास डिफरेंस के बाद फिर और आगे उसमें प्रोस्टेट ग्लैंड है, मेल इजेक्टरी डक्ट है और भी बहुत सारे सेमाइनल वेस्किल है। ये सारे स्ट्रक्चर जो होते हैं इनका डेवलपमेंट कौन कराता है? यही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कराता है। और ये जितने हम बात कर रहे हैं ये सब क्या है? मेल एक्सेसरी सेक्स ऑर्गन है। तो primary sex organ is testis and other organs are accessory sex organs. इसके बाद जो बाहर निकलने जो पूरा पैसेज होता है स्पर्म का, सीमेन का, वो एक्सेसरी ऑर्गन बोला जाता है। तो इनका जो डेवलपमेंट है, मैचुरेशन है और फंक्शन है, ये इसी हार्मोन के इफेक्ट से वर्क करता है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के, और इफेक्ट से ये डेवलप होती हैं पहले तो, फिर डेवलप होने के बाद मैच्योर होती हैं, मैच्योर होने के बाद अपना फंक्शन करती हैं। अब इसके अलावा जो टेस्टोस्टेरोन है या एंड्रोजन है, इसका एक फंक्शन और है, ये स्टिमुलेट मस्कुलर ग्रोथ, जो मसल ग्रोथ है वो प्यूबर्टी एज आने पे ये हार्मोन सिक्रीट होता है, और प्यूबर्टी से पहले ये हार्मोन उतना सिक्रीट नहीं होता, प्यूबर्टी आने पे ये ज़्यादा सिक्रीट होता है, जिससे प्यूबर्टी में मस्कुलर ग्रोथ ज़्यादा होगी। Growth of face and axillary hairs, face के ऊपर दाढ़ी मूछ है ये आ जाएगा, मास्टिच बर्ड है, और आपके एक्सियल हेयर, आर्मपिट वगैरह में जो हेयर्स होते हैं उनको एक्सियल हेयर बोलते हैं। फिर एग्रेसिवनेस को बढ़ाएगा ये। तो प्यूबर्टी के अंदर जो भी एडोलेसेंस एज में आप देखते हैं कि जो भी सारे चेंजेस होते हैं वो इन्हीं हार्मोन्स के सिक्रीशन की वजह से होते हैं। तो पूरा बॉडी जो है तैयार होती है इस चीज़ के लिए कि वो रिप्रोडक्शन करने के लायक बॉडी को एक तरह से चेंजेज होते हैं बॉडी के अंदर बहुत तेज़ी से, और एडल्ट जैसे कि चाइल्ड एक एडल्ट में चेंज होता है वो इसी हार्मोन्स की वजह से होता है। और लो पिच ऑफ वॉइस, आवाज़ भारी हो जाती है, एग्रेसिवनेस बढ़ जाती है और स्पर्मेटोजेनेसिस होने लगती है। तो एंड्रोजन का एक मेजर रोल होता है, स्टिमुलेटरी रोल होता है स्पर्मेटोजेनेसिस में भी, यानी टेस्टिस के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स के अंदर ये जो स्पर्मेटोजेनेसिस होती है इसको भी ये स्टिमुलेट करता है। तो इस तरह से ये डेवलपमेंट भी कराता है बाहर जितने भी ऑर्गन्स हैं जो मेल एक्सेसरी सेक्स ऑर्गन है, इसके अलावा स्पर्मेटोजेनेसिस कराएगा, हेल्प करेगा। इसके अलावा जो सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं उनको भी ये डेवलप करता है। तो एक ओवरऑल जो है कि ये कह सकते हैं कि सेक्स हार्मोन है ये, और सेक्सुअल बिहेवियर को भी ये इफेक्ट करता है, सेक्सुअल स्ट्रक्चर को भी बिहेव करता है, स्पर्मेटोजेनेसिस को भी इफेक्ट करता है। तो पूरी तरह से ये एक सेक्स हार्मोन हम इसको बोल सकते हैं, male sex hormone is testosterone. इसके बाद एनाबोलिक इफेक्ट करता है। एनाबोलिक का मतलब प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म जब बढ़ेगा तो बॉडी का ग्रोथ होगा, बॉडी बिल्डअप बढ़िया होगा पहले से। तो जितने भी चेंजेज होते हैं एडल्ट एज में, मतलब कि एडोलेसेंस एज में जो भी चेंजेज होते हैं और चाइल्ड से एडल्ट में चेंज होता है कोई भी इंडिविजुअल, वो सारा चेंजेज इसी हार्मोन्स की वजह से होता है मेल के अंदर टेस्टोस्टेरोन की वजह से। ठीक है, ये पूरी आपका मेल सेक्स हार्मोन या एंड्रोजन या फिर टेस्टोस्टेरोन के बारे में डिस्कस था। Now we will discuss about ovary. तो ovary is primary sex organ in females and it is also a endocrine gland. तो सेक्स प्राइमरी सेक्स ऑर्गन की बात करें तो Ovary जो है वो जैसे कि टेस्टिस उसमें प्राइमरी सेक्स ऑर्गन था, वैसे ही यहाँ पे फीमेल के अंदर Ovary प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है और एक ये इंडोक्राइन ग्लैंड है। क्यों? क्योंकि ये एस्ट्रोजन का सिक्रीशन करती है और प्रोजेस्ट्रॉन, दो हार्मोन हैं जो ये सिक्रीट करती है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। हालांकि ये इनका टाइमिंग अलग अलग हो सकता है कि कब ये क्या सिक्रीट कर रही हैं। तो इसमें हम लोग सबसे पहले एस्ट्रोजन की बात करें तो जो एस्ट्रोजन होता है, जैसा कि आप Ovary के अंदर जानते हैं, बहुत सारे फॉलिक्यूल्स होते हैं जिनको हम लोग ओवरियन फॉलिक्यूल्स बोलते हैं। तो अगर इस तरह से Ovary का स्ट्रक्चर लिया जाए तो इसमें बहुत सारे फॉलिक्यूल्स होते हैं और ये अलग अलग डेवलपिंग स्टेज में भी हो सकते हैं, primary, secondary, tertiary, Graafian follicles. तो ये ग्राफियन फॉलिक्यूल्स जो होते हैं या फॉलिक्यूल्स होते हैं, इनकी जो सेल्स होती हैं वो हार्मोन सिक्रीट करती हैं जिनको हम लोग बोलते हैं एस्ट्रोजन। और इनका जो फंक्शन होता है वो क्या है, stimulation of growth and activities of female sex secondary sex organs like fallopian tubes, uterus, vagina. तो जैसे वहाँ पे हम लोगों ने टेस्टोस्टेरोन को देखा था कि वो सेकेंडरी या एक्सेसरी सेक्स ऑर्गन्स का डेवलपमेंट करता है, उसी तरह से यहाँ पे एस्ट्रोजन जो है वो फीमेल सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन का डेवलपमेंट करता है, जो कि फैलोपियन ट्यूब्स हैं और पूरा इसका स्ट्रक्चर है, यूटेरस है, जितना भी पूरा स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं वो सब डेवलपमेंट एस्ट्रोजन के हेल्प से ही होता है। तो सेकेंडरी सेक्सुअल या एक्सेसरी सेक्स ऑर्गन जो है उनका डेवलपमेंट एस्ट्रोजन के थ्रू ही होता है। इसके अलावा development of growing ovarian follicles, और सबसे मजे की बात है कि ये खुद ओवेरियन फॉलिकल से सिक्रेट होती हैं लेकिन उनका डेवलपमेंट भी करती हैं। इसके अलावा फीमेल के अंदर जितने भी सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे high pitch of voice, mammary gland development, ये सब उन वो यही हार्मोन करता है। इसके अलावा फीमेल का सेक्स बिहेवियर जो है उसको भी ये कंट्रोल करता है, इसके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस तरह से ये सिक्रीट होता है ओवेरियन फॉलिकल से ही और पूरे सिस्टम को ये एक्ट करता है। ये बिल्कुल पैरेलल है, बिल्कुल जो टेस्टोस्टेरोन है उसके बिल्कुल पैरेलल हार्मोन है। पैरेलल का मतलब जैसा फंक्शन वहाँ पे उसका होता है वैसा ही ये यहाँ पे वर्क करता है। और उसमें भी आपने देखा था कि उसका सिक्रीशन भी होता है testis के अंदर से और testis के वर्क को भी वो इफेक्ट करता है। यहाँ पर भी ये Ovary के अंदर से सिक्रीट हो रहा है और Ovary के फंक्शन को ये इफेक्टेड इफेक्ट कर रहा है, ओजेनेसिस को इफेक्ट करता है। इस तरह से बहुत सारी चीज़ों को ये रेगुलेट करता है। इसके अलावा जो दूसरा हार्मोन है वो है प्रोजेस्ट्रॉन। तो Ovary से जब ओवुलेशन, ये जो फॉलिकल है, ग्राफियन फॉलिकल जब आती है, जब यहाँ लाइन पर आकर के बाहर की तरफ ये रप्चर हो जाती है। रप्चर होने के बाद यहाँ से ओवा रिलीज हो जाता है। तो ओवा रिलीज होने के बाद जो बची हुई ग्लैंड होती है, ग्राफियन फॉलिकल होती है, उसी को हम लोग फिर बोलते हैं कार्पस लुटियम, क्योंकि उसमें से ओवा रिलीज हो चुका है। तो ये corpus luteum, Graafian follicle change into corpus luteum after ovulation. और ये जो कार्पस लुटियम है, अब यही कार्पस लुटियम प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का सिक्रेशन करती है, जो कि जिनका जो मेन फ़ंक्शन है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन है, वो है सपोर्ट प्रेगनेंसी। तो प्रेगनेंसी के लिए जो बॉडी के अंदर कंडीशन है, यूट्रस की जो एंडोमेट्रियम की वॉल है उसको वो मेंटेन करके रखता है ताकि जो एम्ब्रियो है वो उससे अटैच रहे अच्छी तरह से, उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिले। तो इस तरह से इसका ये मेन फ़ंक्शन है। इसके अलावा मेमोरी ग्लैंड्स के ऊपर भी ये एक्ट करता है, मिल्क लाइस के ऊपर और मिल्क सिक्रीशन को भी बढ़ाता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन का रोल ज़्यादा होता है आफ्टर प्रेगनेंसी और एस्ट्रोजन जो है वो मेन हार्मोन है जो कि पूरे फीमेल सेक्सुअल करेक्टर्स को, पूरे एक्ट को, पूरे फ़ंक्शन को Ovary के मेंटेन करता है। और ये सब जो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन है किसके कंट्रोल के अंदर वर्क करते हैं, ये एफएसएच और एलएच के कंट्रोल के अंदर काम करते हैं। और ये दोनों hormone FSH and LH is secreted by anterior pituitary gland, आप जानते हैं अच्छी तरह से कि वहाँ से ये सिक्रीट होता है और इनके फ़ंक्शन को ये कंट्रोल करता है। तो पूरा एक सिस्टम बना होता है कि किस तरह से पूरी चीज़ें इसमें कंट्रोल होती हैं।